Hello guys, welcome back to my channel kitchen Gunjan ki. और आज मैं बनाने वाली हूँ Shahi Kachori. कितनी अच्छी लग रही है देखने में ये। तो इनको बनाना हम शुरू करते हैं। यहाँ पे मेरे पास है दूध। सबसे पहले मैंने दूध लिया है, मैदा है ये ये खांड है। मीठे में मैंने इसमें खांड का यूज़ किया है, गोले का बुरादा, और ये है बेसन, सूजी और चीनी, घी है देसी घी, कुछ ड्राई फ्रूट्स हैं इसमें जो कि मैंने काट के रख लिए हैं, जो भी घर में अवेलेबल है वो, और एक्स्ट्रा हो तो आप वो यूज़ कर लीजिए। यहाँ पे मैंने सब कुछ काट के रखा है। ये है इलायची। तो यहाँ पे जो भी चीज़ें मैंने ली हैं, खोए का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो मैंने नहीं लिया है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम दूध अपना गर्म कर लेते हैं, अच्छी तरह से बॉईल कर लेते हैं Rabri के लिए। ये फुल क्रीम मिल्क है, एक लीटर है। और यहाँ पे तब तक दूध गर्म होता है, अपना डो तैयार कर लेते हैं। तो ये डेढ़ सौ ग्राम मैदा है और इसमें टू टेबल स्पून मैं सूजी ऐड कर दूँगी। मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। इसमें मैंने कोई सोडे वोड़े का यूज़ नहीं किया है, बेकिंग पाउडर वगैरह का। और ये है मोयन, टू थ्री चम्मच इसमें डाल देंगे। मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह से। ये जो डो है ये बंधना चाहिए हमारा, तभी हमारा डो अच्छे से बंध जाएगा, तभी कच-, कचौड़ियाँ खस्ता होंगी। ये देखिए ये बाइंड हो रहा है, तो इसी तरह से हमारा डो होना चाहिए। अब इसको थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके डो तैयार कर लेते हैं। मैदे में बहुत कम पानी यूज़ होता है, तो पानी थोड़ा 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 ही डालना है आपको। ये देखो कितना अच्छे से बनके तैयार हुआ है। अब थोड़ी देर मैं इसको रख दूँगी रेस्ट के लिए, आधा घंटा। तब तक हम अपनी Rabri चेक कर लेते हैं। ये देख सकते हो आप, उबाल भी आ गया इसमें। और इसको हम हमें फोर्टी मिनट्स तक पकाना है। बिल्कुल अच्छे से हमारी Rabri बनके तैयार हो जाएगी। थोड़ी सी इलायची का पाउडर ऐड कर दिया मैंने इसमें, और इसमें मैं शुगर ऐड नहीं करूँगी। यहाँ पे फिलिंग तैयार कर लेते हैं। कढ़ाई में मैंने घी ऐड किया है और इसमें थोड़े से जो भी ड्राई फ्रूट्स मुझे भूनने हैं वो मैं ऐड कर रही हूँ। मुझे सारे नहीं भूनने हैं, इसलिए मैंने सारे नहीं डाले हैं। काजू है, बादाम है और गोला। किशमिश और बीज मैंने उठा के रख दिए। खरबूजे के बीज हैं, इन बीज हैं ये, तो मैंने नहीं इनको ऐड किया है भूनने में। इनको मैं ऐसे ही या डालूँगी। ये भुन गए हैं, इनको निकाल लेते हैं। और यहाँ पे दो चम्मच मैं बेसन ऐड कर रही हूँ। बेसन मेरे पास बारीक वाला है, मोटा वाला नहीं है, और इसीलिए मैंने इसमें एक चम्मच सूजी ऐड की है। एक चम्मच से भी कम है।
और इसको खूब अच्छे से भूनेंगे और इसमें इतना घी होना चाहिए ताकि आपका बेसन पूरा गीला रहे। सूखा नहीं होना चाहिए बेसन, सूखा सूखा हमें नहीं भूनना है। ये देख सकते हो कितना अच्छा कलर आ गया इसका भूनने के बाद। अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी खस्ता जो गोले का बुरादा होता है वो। ये है खांड। शुगर ऐड नहीं की मैंने इसमें। और जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो भी ऐड कर दिए मैंने। अच्छे से ऐड कर देंगे इसमें। ये है इलायची पाउडर। और जो भी हमारे ड्राई फ्रूट बच गए थे, किशमिश वगैरह, वो भी ऐड कर देंगे। बहुत थोड़ा थोड़ा सा ही मैंने ऐड किया है इसमें। ये देख सकते हो कितनी सुंदर फीलिंग लग रही है। मुझे तो बहुत अच्छी लग रही है। आप भी कमेंट करके बताइए कैसी लग रही है आपको। ये देख सकते हो कितने अच्छे से मिक्स हो गया है। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। इसमें खोया ऐड होता है, बट मैंने खोए का ऐड यूज़ नहीं किया है, उसको ऐड नहीं किया है। निकाल लेंगे इसको और यहाँ पे हम अपनी चाशनी ऐड कर देते हैं। बनाना शुरू करते हैं मतलब। एक कटोरी चीनी ली है और आधी कटोरी मैंने पानी डाला है इसमें। हल्का सा कलर ऐड कर दूँगी मैं, सिर्फ और सिर्फ कलरिंग के लिए और कुछ नहीं। और ये है इलायची पाउडर, इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। चाशनी बस चिपचिपी होनी चाहिए और कुछ नहीं। और यहाँ पे अपनी फीलिंग के बॉल्स बना लेते हैं। देख लेते हैं हमारी फीलिंग ऐसी है कि बाइंड हो रही है। अगर नहीं हो रही है तो आप इसमें टू टेबल स्पून घी ऐड कर दीजिए, आपकी फीलिंग बाइंड होने लगेगी। बॉल्स बन गई हैं, मेरी फीलिंग बिल्कुल परफेक्ट है। बॉल्स बना के रख लेते हैं हम अपनी। ये देख सकते हो कितनी अच्छी लग रही हैं ये। और ये सिरप भी हमारा तैयार हो गया है। बंद कर देते हैं गैस। और Rabri भी काफ़ी हद तक पक गई है, थोड़ी सी हमें और पकानी है। दस मिनट के लिए और पकाएँगे, तब तक हम अपनी कचौड़ियाँ तैयार करनी शुरू करते हैं। ये देख सकते हो डो कितना परफेक्ट बन के तैयार हुआ है, सॉफ्ट हो गया है। टू पीसेस करके मैं इसकी छोटी छोटी सी गोलियाँ तैयार कर लेती हूँ, जैसे कि हमें कचौड़ी के लिए चाहिए। तो थोड़ी थोड़ी ही तोड़नी है ये थोड़ा थोड़ा ही करना है। बहुत छोटी छोटी सी लोई है ये। इसको अपनी हथेली से गोल गोल करेंगे, ये देख सकते हो। और बस हल्का हल्का बेल के, जैसे हम गुंजिया के लिए पतली पतली सी पूड़ियाँ बनाते हैं, सेम वैसे ही बनानी है। और इन बॉल्स को रख देंगे हम और इसको बंद कर लेते हैं। और हल्का सा हाथ से प्रेस करेंगे इसको और हाथों से ही दबाएंगे। मैंने इसमें बेलन नहीं लगाया है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट को मैंने हल्का हल्का बेलन से घुमा के बिल्कुल पतला नहीं किया है, उसको मोटा रखा है थोड़ा सा फीलिंग के लिए।
ये देख सकते हो पहले वाली से थोड़ी सी मोटी है। और इस बॉल को रख के बंद कर देंगे हम। लेकिन ये लोइयाँ बहुत अच्छे से तैयार हुई हैं। इस तरह से हाथों से दबाते हुए चारी, सारी तरफ हमारी जो फीलिंग है वो फैल जानी चाहिए। उसके बाद में हमें हल्का सा बेलन ऐड करना है। बस मैंने दो से तीन बार बेलन बहुत हल्का हल्का हाथ से प्रेस किया है इस पर और ये देख सकते हो Rabri बिल्कुल बन के तैयार हो गई हमारी। गैस मैंने बंद कर दिया, उसमें मैंने चाशनी ऐड नहीं किया है। यहाँ पे हमारा घी जो भी आप ले सकते हो, घी लो, रिफाइंड ऑयल लो, कुछ भी ले सकते हो आप। और उसको तैयार कर लिया है। मीडियम फ्लेम पे है ये और उसको बस मीडियम होने तक हम उसको लो कर देंगे। अब मैंने इसको लो फ्लेम कर दिया है और इसको हमें लो फ्लेम पे ही पकानी है, अच्छी तरह से कुक करना है इसको। अब जाके मैंने इसका फ्लेम हल्का सा हाई किया है, मतलब मीडियम किया है और इसका कलर बहुत अच्छा आया है। इनको पकने में कम से कम भी टेन मिनट्स तो लगते ही हैं, तब तक इसका कलर ऐसा आएगा। तो आपको धीरे धीरे करके इनको कुक करना है। बहुत अच्छी कचौरियों का कलर लग रहा है मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है और हमें बिल्कुल परफेक्ट कलर मिला है और ये फूटी भी नहीं है एक भी, देखो कितनी अच्छे से बन के तैयार हुई हैं। अब निकाल लेते हैं हम सर्व करने के लिए। आप देख सकते हो ये कचौरी बहुत परफेक्ट है, साइज़ भी बिल्कुल परफेक्ट है। तो इनको आप ज़रूर से ट्राई कीजिए, आपको बहुत अच्छा टेस्ट लगेगा इनका। सब कुछ तैयार है हमारा, बस हम अब की इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। ये देख सकते हो आप, चेक कर लेती हूँ मैं। ये देखो कितनी अच्छी खस्ता कचौरी बनके तैयार हुई है, फीलिंग भी बहुत अच्छे से बनके तैयार हुई है। और अब मैं इसको एक चाशनी में डिप कर दूँगी, कलर आ जाएगा इसका। बस इसीलिए मैंने जो हमारी Rabri है उसमें चीनी नहीं ऐड की है। सर्व कर लेते हैं। आपको मेरी ये डिश कैसी लगी आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर से बताइएगा। इसको ट्राई ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको आगे की नोटिफिकेशन मिले। और thanks for watching my channel. और यहाँ पे मैं Rabri से इसको गार्निश कर लूँगी। इसको Rabri से बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका। और बस ये डिश बनके बिल्कुल तैयार हो गई है। हल्का सा पिस्ता है मेरे पास तो मैं उससे इसको गार्निश कर लेती हूँ। कितनी अच्छी लग रही है देखने में, आप इसको ज़रूर से ट्राई कीजिए। Thank you so much, bye bye.